दोस्तों, इस एक मिनट की छोटी सी वीडियो में हम सीखेंगे कि Kan ki bali को इंग्लिश में क्या कहा जाता है और इसके अलावा जो आमतौर पर पहने जाने वाले गहने हैं उनको भी इंग्लिश में क्या कहा जाता है, वो भी हम आज की इस एक मिनट की छोटी सी वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Kan ki bali की। Kan ki bali को इंग्लिश में ईयर रिंग या टॉप्स कहा जाता है। अंगूठी को इंग्लिश में रिंग कहते हैं। चूड़ी या कड़ा इंग्लिश में बैंगल कहलाता है। कंगन को इंग्लिश में ब्रेसलेट कहते हैं। साड़ी की चिमटी यानी जो साड़ी में चिमटी जैसी लगाई जाती है उसको इंग्लिश में ब्रूच कहा जाता है। और बालों के लिए जो पिन लगाते हैं, जो बालों में पिन लगाई जाती है, उसको हेयर पिन कहते हैं। नाक में जो तिल्ली डाली जाती है, जिसको कोका भी कुछ जगह पे कहा जाता है, उसको नोज पिन कहा जाता है। और नाक की बाली यानी नाक में भी कुछ लोग छोटी सी बाली पहनते हैं, जो दोनों नाक के बीच में भी हो सकती है और एक नाक में एक तरफ भी डालते हैं, तो उसको नोज रिंग कहते हैं। बाजूबंद को इंग्लिश में आर्मलेट कहते हैं। माथे का टीका या मांग टीका इंग्लिश में हेड लॉकेट कहलाता है। पायजेब को इंग्लिश में एंकलेट कहते हैं। गले की माला या हार को इंग्लिश में नेकलेस कहते हैं और मुकुट को इंग्लिश में क्राउन कहा जाता है। आपका सबसे फेवरेट गहना कौन सा है, को सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।